हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Ecommerce Talks YouTube channel में। दोस्तों आज के वीडियो में हम Amazon के Commission को पूरे डिटेल में सीखने वाले हैं। दोस्तों काफ़ी सेलर को Amazon का Commission काफ़ी कॉम्प्लेक्स लगता है और उन्हें समझ में नहीं आता है कि उनके एक प्रोडक्ट की सेलिंग पर आखिर Amazon जो है वो कितना डिडक्शन करने वाला है। दोस्तों आज के वीडियो में हम कंप्लीट डिटेल में देखने वाले हैं कि Amazon पे अगर आपका कोई एक प्रोडक्ट सेल होता है तो आपका कितना डिडक्शन होने वाला है। इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि Amazon पे सेलिंग करने के लिए आपको कौन-कौन से Commission देने पड़ते हैं, क्या चार्जेस देने पड़ते हैं और क्या हिडन चार्जेस है जो भी आपको पे करना पड़ता है। तो अगर आप Amazon पर सेल कर रहे हो या Amazon पे सेलिंग का प्लानिंग कर रहे हो तो ये वीडियो आपको कंप्लीट देखना चाहिए, जिससे आप पूरा नॉलेज ले पाओगे कि Amazon पे सेल करने पे आखिर कितना डिडक्शन एक सेलर का होता है। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं।
हेलो गाइस, सो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं Amazon चार्जेस। एक सेलर जब Amazon पर प्रोडक्ट सेल करता है तो उनसे कौन-कौन से चार्जेस लिए जाते हैं, आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। सो गाइस, जब भी आप आपका कोई भी प्रोडक्ट Amazon पे सेल होता है तो आपसे mainly four types of charges यहाँ पर कलेक्ट किए जाते हैं। First of all referral fee collect किया जाता है और ये जो रेफरल फी है ये टोटली डिपेंड करता है कि आप किस कैटेगरी के प्रोडक्ट को सेल कर रहे हैं। इसके बाद दोस्तों आपसे क्लोजिंग फी कलेक्ट किया जाता है और क्लोजिंग फी जो होती है वो डिपेंड करता है कि आपका प्रोडक्ट का सेलिंग प्राइस क्या है। इसके बाद दोस्तों आपसे वेट हैंडलिंग फी कलेक्ट किया जाता है और ये जो वेट हैंडलिंग फी है ये डिपेंड करता है कि आप किस लोकेशन पे प्रोडक्ट को शिप कर रहे हो और आपका प्रोडक्ट का जो वेट है वो कितना है। इसके बाद दोस्तों आपसे अदर्स चार्जेस कलेक्ट किए जाते हैं। मेनली अदर्स चार्जेस जो आप देख रहे हो ये एफबीए सेलर से कलेक्ट किए जाते हैं जो एफबीए के थ्रू प्रोडक्ट की शिपमेंट करते हैं। इस वीडियो में हम अदर्स चार्जेस नहीं देखने वाले हैं क्योंकि आज के वीडियो में हम कवर करेंगे जो सेलर या तो इजी शिप के थ्रू सेल कर रहे हैं या फिर सेल्फ शिप के थ्रू सेल कर रहे हैं, वो उनका क्या क्या चार्जेस Amazon को पे करना पड़ता है, क्योंकि एफबीए हमने ऑलरेडी कई वीडियोज में कवर कर रखा है। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले बात करें रेफरल फी की, तो रेफरल फी जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप किस कैटेगरी के प्रोडक्ट को सेल कर रहे हैं, आप होम एंड किचन में हो, आप ग्रोसरी में हो, आप बुक्स में हो, आप शूज में हो, किस में हो, इसके ऊपर डिपेंड करता है। Amazon का डिफरेंट कैटेगरी के लिए डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स है, सॉरी रेफरल फी है। तो जो रेफरल फी आप, मैं अगर इस वीडियो में हर एक कैटेगरी का बताऊंगा तो बहुत लॉन्ग बन जाएगा वीडियो, इसलिए इस वीडियो के एंड में हम Amazon के वेबसाइट पे मैं आपको ले जाके बताऊंगा कि आप मैन्युअली कैसे अपना जो Commission, जो रेफरल फी है किस कैटेगरी पे कितना लगने वाला है वो कैसे चेक कर सकते हो। तो अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं क्लोजिंग फी की। रेफरल फी हमने कवर कर लिया, क्लोजिंग फी कैसे डिसाइड होता है। तो गाइज यहाँ पर अगर आप एफबीए सेलर हो तो आपके लिए क्लोजिंग फी डिफरेंट होने वाला है। अगर आप एक इजी शिप के सेलर हो, इजी शिप के थ्रू प्रोडक्ट सेल कर रहे हो तो आपका जो क्लोजिंग फी है वो डिफरेंट होने वाला है। अगर आप एक सेल्फ शिप सेलर हो, आप अपने प्रोडक्ट खुद से सेंड कर रहे हो कस्टमर तक, तो यहाँ पर आपका जो क्लोजिंग फी है वो डिफरेंट होने वाला है। दोस्तों यहाँ पर हमने पहले डिसाइड किया हम एफबीए का यहाँ भी नहीं लेंगे तो इजी शिप और सेल्फ शिप की बात करते हैं। अब दोस्तों इजी शिप क्या होता है कि जब आपको ऑर्डर आया, ऑर्डर आपने पैक किया, बट डिलीवरी जो है वो Amazon करेगा, आपके पिकअप एड्रेस से वो लेके जाएगा और Amazon जो है वो कस्टमर तक डिलीवर करेगा, तो उसे हम इजी शिप कहते हैं। तो इजी शिप भी टू टाइप्स के होते हैं, एक इजी शिप नॉर्मल होता है, दोनों एक ही होते हैं, बट इजी शिप प्राइम क्या होता है कि इजी शिप प्राइम में आपके जो प्रोडक्ट है उसके ऊपर प्राइम टैग मिल जाता है। आपने Amazon पे देखा होगा कई सेलर के जो प्रोडक्ट है उसके ऊपर प्राइम टैग हो जाता है। तो मेनली सेलर फ्लैक्स वाले सेलर को या आपका प्रोडक्ट अच्छा सेल हो रहा है तो आपको प्राइम टैग मिलता है। तो इस केस में आपका क्लोजिंग फी है जो वो डिफरेंट होता है। अब दोस्तों अगर आप एक नॉर्मल सेलर की बात करें तो उनका अगर आप अगर यहाँ पर देखिए जो भी प्राइस की बात हो रही है वो एमआरपी की बात नहीं हो रही, मैक्सिमम रिटेल प्राइस का यहाँ पर कोई भी जिक्र नहीं है, आप वो उस पर ऊपर कुछ भी डिपेंड नहीं करता है, डिपेंड करता है कि आप Amazon पे कितने में प्रोडक्ट को सेल कर रहे हो कस्टमर को। तो देखिए अगर आप कस्टमर को सेलिंग प्राइस अगर आपका टू जीरो से टू फिफ्टी तक है तो आपका फाइव रुपीज़ लगने वाला है। अगर टू फिफ्टी वन से फाइव हंड्रेड है तो आपको यहाँ पर नाइन रुपीज़ देना पड़ेगा। अगर आपका फाइव हंड्रेड वन से थाउजेंड के बीच में है तो आपको थर्टी रुपीज़ देना पड़ेगा और अगर आपने थाउजेंड से प्लस जितना भी रखा है तो आपको फिफ्टी सिक्स रुपीज़ देना पड़ेगा। इसी तरह आपकी प्रोडक्ट के ऊपर अगर प्राइम टैग है तो आप अगर जीरो से टू फिफ्टी तक सेल कर रहे हो तो आपको एट रुपीज़ देना पड़ेगा। टू फिफ्टी वन से फाइव हंड्रेड सेल कर रहे हो तो आपको ट्वेल्व रुपीज़ देना पड़ेगा। फाइव हंड्रेड वन से थाउजेंड के बीच में है तो आपको ट्वेंटी फाइव देना पड़ेगा और थाउजेंड प्लस आप जितना भी अपना सेलिंग प्राइस रखते हो उसमें आपको फिफ्टी वन रुपीज़ देना पड़ेगा। दोस्तों इसके बाद बात करें सेल्फ शिप की, तो सेल्फ शिप क्या होता है कि जब भी आपको ऑर्डर आया, ऑर्डर आने के बाद आपने पैक किया बट आपने कस्टमर तक डिलीवर जो है वो Amazon का कुरियर यूज करके नहीं किया। आपने क्या किया कि आपने किसी थर्ड पार्टी कुरियर को के थ्रू कस्टमर तक प्रोडक्ट को शिपमेंट करवाई और Amazon पे सिर्फ आपने ट्रैकिंग डिटेल डाल दिया कि इस कुरियर के थ्रू हमने ये ट्रैकिंग आईडी है हमने सेंड कर दिया। वो कस्टमर को नोटिफाई कर देता है कि हाँ भाई आपका प्रोडक्ट जो है वो शिप हो गया है। तो सेल्फ शिप उसे कहते हैं। तो सेल्फ शिप अगर आप कर रहे हो तो आपका सेलिंग प्राइस अगर 250 तक है तो सेवन रुपीज, टू फिफ्टी वन से फाइव हंड्रेड है तो ट्वेंटी रुपीज और फाइव हंड्रेड वन से थाउजेंड रुपीज में है तो आपको थर्टी सिक्स रुपीज और थाउजेंड प्लस है तो आपको सिक्सटी फाइव रुपीज Amazon जो है वो चार्ज करने वाला है। दोस्तों इसके बाद बात आता है वेट हैंडलिंग फी, यानी अब देखिए अगर आप सेल्फ शिप कर रहे हो तो आपको ओनली यही टू चार्जेस देने हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको रेफरल फी पे करना है, अगर आप सेल्फ शिप सेल्फ शिप कर रहे हो तो आपको रेफरल फी पे करना है एंड क्लोजिंग फी पे करना है। आपको वेट हैंडलिंग फी नहीं पे करना है क्योंकि आप जो है Amazon का कुरियर यूज ही नहीं कर रहे, आप अपने कुरियर से सेंड कर रहे हो तो आपको ये दोनों चार्जेस यहाँ पर देने हैं। इसके बाद दोस्तों बात करें उन सेलर की जो इजी शिप के थ्रू प्रोडक्ट को सेल करते हैं, यानी Amazon के डिलीवरी यूज करते हैं, मैक्सिमम Amazon की ही डिलीवरी यूज करते हैं। तो देखिए अगर आपका प्रोडक्ट का वेट 500 ग्राम तक है तो लोकल में आपको 40 रुपीज, रीजनल आपको 51 रुपीज और नेशनल में आपको 72 रुपीज डिलीवरी चार्ज देना पड़ेगा। अगर आपको ये पता नहीं है लोकल, रीजनल और नेशनल क्या है तो मैं आपको बता दूं, अगर आप चेन्नई के seller है फॉर एग्जांपल मान लीजिए, और चेन्नई सिटी से ही आपको ऑर्डर आता है तो आपको लोकल डिलीवरी चार्ज देना पड़ेगा। अगर आप एक मुंबई के seller है और आपको मुंबई से ही ऑर्डर आता है तो आपको लोकल डिलीवरी चार्ज देना पड़ेगा। यानी आप जिस सिटी में सेल कर रहे हो उसी सिटी से अगर आपको ऑर्डर आए तो आपको लोकल डिलीवरी चार्ज देना पड़ता है। तो अब ये रीजनल और नेशनल क्या होता है इसे समझते हैं। तो गाइस देखिए पूरे इंडिया को Amazon ने फोर रीजन में डिवाइड किया है, रीजन वन, टू, थ्री एंड फोर। तो यहाँ पर देखिए रीजन वन में उसके आसपास के स्टेट है जैसे चंडीगढ़, दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, इन सबको ऐड करके एक रीजन बनाया गया। उसी तरह रीजन टू में कुछ स्टेट है, रीजन थ्री में कुछ स्टेट है, रीजन फोर में कुछ स्टेट है। फॉर एग्जाम्पल आप मान लीजिए आप जम्मू एंड कश्मीर में के seller हो और आपको इन्हीं जो रीजन वन में जो जो स्टेट है उन्हीं किन्हीं स्टेट से अगर आपको ऑर्डर आ गया तो आपको रीजनल डिलीवरी चार्ज लगेगा, ठीक है। अगर आप एक हिमाचल प्रदेश के seller हो और आपको इन्हीं स्टेट से ऑर्डर आ गया जो रीजन वन में है तो आपको रीजनल डिलीवरी चार्ज लगेगा। बट अगर आप एक हिमाचल प्रदेश के seller हो या जम्मू एंड कश्मीर के seller हो या पंजाब के seller हो या रीजन वन के किसी भी रीजन के seller हो और आपको रीजन टू फोर के बिहार से अगर ऑर्डर आ गया या फिर मणिपुर से ऑर्डर आ गया तो आपको नेशनल डिलीवरी चार्ज लगेगा, क्योंकि ये आपके रीजन में ये स्टेट नहीं आती, ये दूसरे रीजन में, तो आपको नेशनल डिलीवरी चार्ज लगेगा। उससे रीजन थ्री के किसी स्टेट से आया तो भी रीजनल डिलीवरी चार्ज, रीजन टू के किसी स्टेट से आया तो भी रीजनल डिलीवरी चार्ज। तो आप I hope आप समझ गए होंगे कि आपके रीजन से अगर ऑर्डर नहीं आएगा तो आपको नेशनल डिलीवरी चार्ज लगेगा। अगर आपका प्रोडक्ट का वेट 500 ग्राम तक है तो आपको ये डिलीवरी चार्ज पे करना पड़ेगा। अगर आपने 500 और एड ऑन कर दिया तो आपको इस इस चार्ज में आपको इस चार्ज को भी ऐड कर लेना पड़ेगा, तो ये वन केजी का डिलीवरी चार्ज हो जाएगा। इसी तरह आपका अगर ने वन केजी और ऐड काउंट कर दिया, जैसे आपका प्रोडक्ट का वेट वन केजी है, आपने वन केजी और ऐड कर दिया, टू केजी हो गया, तो आप ये सबको ऐड कर लीजिए, वो आपका डिलीवरी चार्ज होगा। लोकल के लिए अलग है, नेशनल के लिए अलग है, रीजनल के लिए अलग है। तो इस तरह आपको एड ऑन करते जाना पड़ेगा और आपका डिलीवरी चार्ज निकलता चला जाएगा। अब दोस्तों मैं आपको कैलकुलेट करके बता देता हूं मैथमेटिक, पूरे मैथमेटिक तरीके से कि कैसे हम किसी भी चार्ज को निकालते हैं। तो देखिए दोस्तों, अगर आप अपना प्रोडक्ट का सेल कर रहे हैं 599 में, अब मान लीजिए हमारा प्रोडक्ट का वेट वन केजी है और अब कैटेगरी मान लीजिए हम शूज सेल कर रहे हैं तो और शिपिंग जो कर रहे हैं वो नेशनल कर रहे हैं, तो देखिए शूज पे जो referral fee लगता है वो 14% लगता है अगर आपका प्राइस 1000 से कम है। अब ये मैंने कैसे निकाला, ये मैंने वेबसाइट पे जाके निकाला, जो वीडियो का एंड में आपको मैं बताने वाला हूँ कि आप कैसे जा सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा 14% यहाँ पर जो चार्ज है वो हमें पे करना पड़ेगा। अब गाइज जैसे 14% हमें चार्ज पे करना है शूज की कैटेगरी में, वेट हमारा वन केजी है तो वन केजी अगर हमारा वेट है तो हमें कितना डिलीवरी चार्ज पे करना पड़ेगा, हमें पे करना पड़ेगा सेवन, नेशनल डिलीवरी कर रहे हैं तो 72 प्लस हमारा वन केजी तक है तो 25 हमें और ऐड करना पड़ेगा, तो 97 रुपीज हमारा डिलीवरी चार्ज हो जाएगा। तो ये हमने यहाँ पर ऐड ऑन कर दिया। उसके बाद दोस्तों रेफरल फी हम बात करें, रेफरल फी हमने 14% डिलीवरी चार्ज हमने देख लिया। अब हमें क्लोजिंग फी देखना है कि क्लोजिंग फी हमें कितना पे करना पड़ेगा। तो हमारा सेलिंग प्राइस है 599, तो हमारा क्लोजिंग फी कितना हो जाएगा, हम इस चार्ट से देख लेते हैं। इजी शिप के थ्रू हम सेल कर रहे हैं तो देखिए हमारा क्लोजिंग फी हो जाएगा 599 है तो इसके बीच में आ रहा है तो हमारा क्लोजिंग फी हो जाएगा थर्टी रुपीज। तो थर्टी रुपीज हमारा हो गया क्लोजिंग फी। तो गाइस देखिए हमारा रेफरल फी हमने फोर्टीन परसेंट दे दिया, तो फाइव नाइन नाइन का अगर फोर्टीन परसेंट निकालोगे तो इतना हमारा eighty three point eighty six हमारा रेफरल फी हो जाने वाला है। इसके बाद दोस्तों क्लोजिंग फी हमारा थर्टी रुपीज था, शिपिंग प्राइस हमारा नाइन्टी सेवन था। तो आप इन सबको ऐड कर दोगे, एट्टी थ्री को ऐड करोगे, थर्टी को ऐड करोगे, नाइन्टी सेवन को ऐड करोगे तो टोटल आएगा two one zero point eighty six. तो ये हमें Amazon को देना है, बट इसमें Amazon 18% Commission भी, सॉरी जीएसटी भी ऐड करेगा। ये 18% आप जीएसटी ऐड करेगा तो thirty seven point ninety six rupees इसका जीएसटी का अमाउंट हो जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, सबको ऐड करना है, 83, 30, 97, 37.96 सबको ऐड करेंगे तो ये टोटल आपका प्राइस निकलेगा। ये Amazon का टोटल Commission हुआ विथ डिलीवरी चार्जेज। तो दोस्तों इस तरह आपको पूरा रेफरल फी निकलेगा, पूरा आपका Commission निकलेगा कि Amazon को आपको कितना फी पे करना है। अब गाइज ये आप सेलर पैनल पे भी जाके चेक कर सकते हो, क्योंकि कई बार Amazon जो होता है हमें डिस्काउंट देता है, तो वो आप कैसे निकालोगे वो मैं आपको बता देता हूँ, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो अगर आप किसी प्रोडक्ट को जब आप लाइव कर लोगे तो वहां पर देखिएगा जब आप इन्वेंट्री में जाओगे तो आपको स्टॉक के जस्ट बगल में फी प्रीव्यू मिलता है। फी प्रीव्यू जब आप देखोगे तो यहाँ पर किसी प्रोडक्ट का कितना वो Amazon Commission ले रहा है वो आपको शो करता है। जैसे यहाँ पर देखिए रेफरल फी ले रहा है, फिक्स फी ले रहा है और इसमें हमें डिस्काउंट दे रहा है। तो कई बार हमें डिस्काउंट देता है तो वो करने से यहाँ पर माइनस हो जाता है। और इसमें देखिए जीएसटी ले रहा है, टोटल फी में जीएसटी इतना ले रहा है। यहाँ पे आपका शिपिंग कॉस्ट इंक्लूड नहीं होता है, ठीक है। तो शिपिंग कॉस्ट इंक्लूड नहीं होता है तो शिपिंग कॉस्ट आपको एक्स्ट्रा ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप मैन्युअली जाके चेक कर सकते हैं कि आपका कितना जो Amazon है वो Commission ले रहा है। वो आप प्रोडक्ट जब तो लाइव नहीं करेंगे तब तो वो शो नहीं करेगा। तो दोस्तों इसके बाद बात करते हैं कि हम अपने प्रोडक्ट का एमआरपी और सेलिंग प्राइस कैसे डिसाइड करेंगे। तो गाइज आपका एमआरपी टू वे से डिसाइड होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप कोई ऐसा प्रोडक्ट ला रहे हैं जिसके ऊपर ऑलरेडी एमआरपी मेंशन है तो आप कुछ नहीं कर सकते हो, जो भी एमआरपी मेंशन है वही आपको उसमें डालना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों बात करें, कुछ ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जो हम खुद मैन्युफैक्चरिंग करते हैं या फिर हम उस प्रोडक्ट ऐसे प्रोडक्ट सोर्स करते हैं जो जेनरिक प्रोडक्ट होते हैं उस पर एमआरपी मेंशन नहीं होते हैं। तो इस केस में आप 14% जो भी आपका सेलिंग प्राइस निकल रहा है उसमें 14% ऐड करके अपना एमआरपी रखें ताकि कस्टमर को जो है डिस्काउंट दिखे कि 14% डिस्काउंट मिल रहा है। इसके बाद दोस्तों बात करें कि Amazon में हम किस प्राइस पे प्रोडक्ट को सेल करें, तो देखिए आपका सेलिंग प्राइस क्या होगा, आपको Commission जो है Commission ऐड करना पड़ेगा। और Commission में क्या किया है, इसमें आपका रेफरल फी है, रेफरल फी ऐड कीजिए और क्लोजिंग फी ऐड कीजिए, क्लोजिंग इन दोनों को ऐड कीजिए और इसका टोटल पे आप 18% का जीएसटी ऐड कर लीजिए, ठीक है। ये आपका हो गया Commission, इसमें शिपिंग फी, Commission में शिपिंग फी अभी इंक्लूड नहीं है, तो ये तो आप जोड़ लीजिए रेफरल फी, क्लोजिंग फी और 18% जीएसटी टोटल का, तो वो आपका Commission हो गया। पैकिंग चार्जेज आपको ऐड करने, कोई भी प्रोडक्ट अगर आप सेल कर रहे हो Amazon पे उसे आपको पैक करके कस्टमर तक सेंड करना है, तो उसमें आप पॉली बैग यूज कर रहे हो, बबल रैप यूज कर रहे हो, टेप यूज कर रहे हो, फिर आप लेबल यूज कर रहे हो, तो उसका कितना कॉस्ट आ रहा है वो आप ऐड कर लीजिए। मैक्सिमम जो होता है ट्वेंटी रुपीज तक जाता है, बट आप अपना कॉस्ट ऐड कर लीजिए कि आपका कितना कॉस्ट जा रहा है। इसके बाद दोस्तों आपने प्रोडक्ट को कितने में परचेज किया है वो ऐड करना है। फिर आप शिपिंग कॉस्ट ऐड करना है कि Amazon आपसे कितना शिपिंग कॉस्ट ले रहा है वो यहाँ पर ऐड कीजिए।
अब अगर आपने शिपिंग सेटिंग में जाकर के हर ऑर्डर के लिए ऑलरेडी शिपिंग कॉस्ट डिफाइन कर दिया है तो अब तो आपको शिपिंग कॉस्ट यहाँ ऐड करने का कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर आप जानना चाहते हैं कैसे शिपिंग कॉस्ट ऐड करते हैं तो आप वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा। अगर आपने बाय डिफॉल्ट टेम्पलेट बना के ऐड कर दिया है कि हर ऑर्डर पे कितना हमें शिपिंग कॉस्ट लेना है, तो आपको यहाँ शिपिंग कॉस्ट ऐड नहीं करना है। But maximum seller free delivery provide करते हैं ताकि वो अच्छा लगता है, कस्टमर देखता है कि हाँ हमें फ्री डिलीवरी मिल रहा है। तो अगर आप फ्री डिलीवरी दे रहे हो तो आपको यहाँ पर शिपिंग कॉस्ट भी ऐड करना है, जो भी शिपिंग कॉस्ट Amazon आपसे ले रहा है। इसके बाद दोस्तों आपको अपना प्रॉफिट ऐड करना है कि आपको हर प्रोडक्ट पे कितना प्रॉफिट रखना है। तो इन सब का जो टोटल आएगा वही आपका सेलिंग प्राइस होने वाला है। तो गाइज अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि वीडियो के एंड में आपको मैं बताऊंगा कि रेफरल फी कैसे आप निकाल सकते हो। तो चलिए हम वेबसाइट पे चलते हैं और देखते हैं कैसे हम अपना रेफरल फी निकालेंगे। सो गाइज रेफरल फी के लिए आप सिंपली गूगल में जाइए, Amazon seller charges आप टाइप कर लीजिए। Amazon seller charges जब आप टाइप करोगे तो आपको Amazon का वेबसाइट मिल जाएगा, देख सकते हैं फी एंड प्राइसिंग का। तो इसी में सब कुछ जो है वो मेंशन होता है। मैं डिस्क्रिप्शन में भी इस वेबसाइट का लिंक मैंने दे दिया है, आप डिस्क्रिप्शन पे जाके चेक कर सकते हो। तो आप नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, देखिए ये सब चार्जेस आपको पे करने पड़ते हैं। तो नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको दिख जाता है रेफरल फी टेबल। तो यहाँ पर हर कैटेगरी का क्या रेफरल फी है वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। जैसे बेबी प्रोडक्ट का अगर आपका सेलिंग प्राइस 500 के अंडर है तो 2% देना पड़ेगा, 501 से 1000 के बीच में है तो 6% देना पड़ेगा, और वन हंड्रेड, वन थाउजेंड वन से जितना भी अबव है उसमें 8% देना पड़ेगा। तो आप मैनुअली जो है हर यहाँ पर पूरा दिया हुआ है कि हर कैटेगरी का कितना जो है वो जो रेफरल फी है वो लगने वाला है। तो आप मैनुअली चेक कर लीजिएगा इसी वेबसाइट पे आकर के। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा, पसंद आया हो तो जरूर लाइक कीजिएगा। अगर आपका अभी भी Amazon के फीस से रिलेटेड कुछ भी अगर कुछ भी अगर डाउट है तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.